अलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्लीपी क्लासेज में 17 सप्टेंबर 2023, यानि कि दो दिन पहले UPPSC का General Studies Mains का एक्जाम हुआ जिसमें GS2 में Policy and Governance के 12 से 14 सवाल पूछे गए आए देखते हैं ये सवाल क्या थे और इनको answer करने का, tackle करने का, counter करने का तरीका भी जानते है सबसे पहला सवाल, Artmarks का ये question था, जो पूछता है Mention 3D merits of judicial activism, mind you ये sequence order में नहीं हो सकने है question तो कोई जरूरी बात नहीं है लेकिन ये सभी सवाल कवर किये जाएंगे जो polity and governance से पूछे गए थे जब भी आप किसी के merits, demerits की बात करते हैं तो पहले उसकी definition तो बताएंगे कि किस चीज की बात हो रही है, तो वैसे ही judicial activism के बारे में बताएंगे जब भी judges ये सोचे कि हमारा काम सिर्फ जो हमें law के अंदर, कानून के अंदर duties, responsibility दी गई है वही नहीं, लेकिन society के अंदर एक positive impact लाना भी है इस सोच से जब वो judgments author करते हैं, उसे judicial activism कहते हैं Judicial activism का concept Arthur Schlesinger के द्वारा United States के अंदर ये term जो है originate हुई थी ऐसा हो सकता है, कि इससे पहले भी judgments हाती हों, जो judicial activism को promote करती हों लेकिन ये term सबसे पहली बार वहां इस्तमाल की गई थी तो ये एक ऐसी philosophy है, जो judges को कहती है, कि जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ पुरानी जो judgments हैं उनके हिसाब से चलें, पुराने जो legal precedents हैं उनके हिसाब से चलें, आप एक progressive, forward looking, new social policies को अपनी judgments के थूरू जन दे सकते हैं तो कलम की ताकत, जो judge की ताकत है, उसे ये promote करती है judicial activism के अंदर ये कुछ चीजें आपको example के तौर पर बताता हूँ जब Supreme Court दिवाली के festival के ओपर environment को ध्यान में रखते होए, बहुत सारी industries को जैसे की furnace oil की industries हो, non-Diwali वाले दिनों में और दिवाली वाले दिनों में firecrackers को ban लगाती है, तो ये एक activism की निशानी है दूसरा, private vehicles, on these are actual judgments of the Supreme Court, जिसे आप cite कर सकते हैं exam के अंदर actual judgments को cite करना एक बहुती advantageous position में आपको रख देता है अब UPSC या UPPSC, कई question papers में तो directly आपसे पूछा जाता है, कि case laws के जरिए explain करिए लेकिन अगर नहीं भी पूछा जाता है, तब भी आप वहाँ example देंगे वैसे ही यहाँ पे आप example दे सकते हैं, कि जब judiciary 10 या 15 सार पुराने vehicles के उपर ban लगाता है, National Judicial Appointments Commission जो बनाया गया था 99th Constitutional Amendment Act से, उसे unconstitutional ठहराता है, वो अपने आपको protector और promoter of social harmony, social justice इस तरीके के रोल में judiciary देखती है इसके demerits बहुत जादा है, और इसलिए ऐसा बताया जाता है कि आपने demerit बताने हैं, तो इसमें आप जादा time और space waste नहीं करेंगे answer में आप सीधा मुद्दे पे आएंगे जो है demerit और मैं 5 demerit यहाँ पे list out कर देता हूँ सबसे पहला तो concept of doctrine of separation of powers हमारा constitution, although strict separation of powers में believe नहीं करता है लेकिन judiciary कई बार article 142 का इस्तमाल करते हुए कुछ ऐसी judgments देती है, जिनका effect या impact पार्लिमेंट के बनाये हुए law की तरह होता है इसकी recent example है, A.G. Piravi Wallen case A.G. Piravi Wallen, गाजीव गांदी murder case में या एक convict थे convict यानि कि उनको सजा सुनाई गई थी, उम्र कहती वो काफी समय से mercy petition governor के पास लेके गए थे लेकिन उनकी इस mercy petition को accept नहीं किया जा रहा था finally Supreme Court ने अपनी article 142 का इस्तमाल करते हुए A.G. Piravi Wallen को release कर दिया, यह कहते हुए कि उन्होंने काफी हद तक अपनी सजा जो है वो पूरी कर दी है, वो अब mercy के हकतार है, यह काम जो governor को करना चाहिए था वो court ने किया, तो इसलिए आप कह सकते हो कि executive और judiciary की separation of powers यहाँ पे देखी जा सकती है कई बार आप देखते हो, court जो है guidelines देता है इसकी एक और recent example देता हूँ, election commission of India इसके अंदर जो election commissioners की appointment होती है उसका भी example दे सकते हो, कि recently Supreme Court ने judgment दी थी, कि election commissioners की appointment should be based on a three member committee जिसके अंदर prime minister, leader of opposition और chief justice of India रहेंगे although recently एक bill आया है जिसके तहत इसकी composition को बदले जाने की बात हो रही है but आप यह देख सकते हैं कि यह काम basically parliament का था क्योंकि election commission के अंदर appointment कैसे होनी चाहिए यह parliamentary law से decide होना चाहिए but यहाँ judiciary उस role को play कर रही थे दूसरा, कोई fixed standard नहीं है क्यों? क्योंकि judicial opinions या judges के personal opinions भी इसमें matter कर सकते हैं for example, कई लोग ऐसा मानते हैं और खासकर US की judiciary में ऐसा देखा जाता है कि यह clearly पता लगता है judges की judgment से कि वो liberal mindset के है, ideology के है या conservative mindset या ideology के है और यदि ऐसा हो, तो judges अपने personal affiliation के हिसाब से judgment दे सकते हैं अगर वो judicial activism में involved हो ऐसा कहा जा सकता है कि USA के अंदर जो abortion laws की strict को strict किया गया है वो इसी वज़े से हुआ है क्योंकि वहाँ की judiciary में conservatives की majority हो गई है तीसरा, trust deficit between citizen and other parts of government जब court ही सारा काम करेगा जब court ही ban लगाएगा, guidelines देगा, rules बनाएगा तो फिर सरकार किसके लिए है सरकार से trust हटता चला जाएगा और ये demerit में आता है चौथा, courts के पास technical, commercial या religious expertise कम है हम देखते हैं कि courts कहीं बार use करते हैं एक doctrine जिसको कहते हैं essential religious practice अब ये क्या essential religious practice declare करने की knowledge उसका where with all, क्या courts के पास है या नहीं है ये हमेशा debatable रहता है और आखरी point जो आप तथे के साथ दे सकते हैं नीती आयो की एक report cite कर सकते हैं अब हो सकता इस report में कुछ इधर उधर technical problems हो बट overall ये report बताती है कि Supreme Court और NGT National Green Tribunal के 5 judgments की वज़े से तकरीबन देश को, ex-checker को 24,000 करोड रुपे का नुकसान हुआ इसमें घुआ के अंदर mining के उपर पूरी तरह बहन लगा देना तमिल अडू के अंदर sterlight की copper factory को जो है sterlight की factory को जो है बहन लगा देना ये सारे decisions थे, ये सारे decisions judicial activism की ही example है और इनकी वज़े से economic नुकसान जेलना पड़ा तो आप end में क्या बोलोगे, end में बोलोगे कि until judicial activism extends to judicial overreach जब तक judicial activism, judicial overreach तक नहीं पहुँचता तब तक वो बहुत important है आप उसके merit बता सकते हो कि भारत में जो PIL system है, public interest litigation system है या भारत में जो sexual assault को लेके laws है उसमें reform इसलिए आए क्योंकि judiciary activist थी तो एक दो point merit का भी लिख देना इससे आपका जो है answer balance हो जाएगा दूसरा सवाल ये बिलकुल simple सवाल है, इस पर जादा discussion में नहीं करूँगा आर्टिकल 72 के अंदर दिये गए गवर्नर की पावर्न, sorry, president of India की pardoning power से, गवर्नर की power कैसे? different, so they are asking you what is the difference between the powers of the governor and the powers of the president basically there are two differences number one, governor cannot pardon any court martial case तो military court के द्वारा आया गया कोई फैसला, गवर्नर के पास refer नहीं होता है, pardoning के लिए और दूसरा, गवर्नर कभी भी death penalty को completely pardon नहीं कर सकता है ध्यान से सुनना है, गवर्नर कभी भी death penalty को completely pardon नहीं कर सकता है, अगर ये जो references आपने लिखने हैं, तो सबसे पहले मैं ये suggest करूँगा कि introduction में आप बताएंगे article number, तो यहाँ 161 यहाँ 72, and then through a flow chart, please इस तरीके से आप बता दीजेगा कि 5 तरीके की pardons रहती हैं, जिसमें से पहली होती है complete pardon, फिर होता है commutation, फिर होता है reprieve, फिर होता है respite, और फिर होता है remission, तो please इस चीज को पहले ही highlight कर दीजेगा, उसके बाद यह दो differences बता दीजेगा, because it is an 8 marks answer, ज्यादा words नहीं लिखने हैं इसके अंदर, तो दो differences बता दीजेगा, और recent judgment cite कर देना है, recent judgment in 2021, supreme court stated that there are other powers as well, मतलब pardoning या remission की एक और जो है cause होता है, वो होता है section 433 of CRPC के अंदर ठीक है, तो CRPC के अंदर section 433 के बाद, जो chapters आते हैं उसमें state government भी pardon कर सकती है अगर आप यह point लिख देते हैं, if you write this point, then it will be very beneficial for you in the exam क्योंकि एक जानकारी मिलेगी अतरिक जानकारी, extra जानकारी आपके पास है, इस चीज़ को लेके चलिए तो इसमें इतना ही लिखना काफी है एक और सवाल, why the preamble is called the philosophy of the constitution this is a very basic question यह अब जब start करते हो polity पढ़ना, तभी पढ़ लेते हो कि preamble में भाई साब वो सभी ideals है, जो हमारे constituent assembly के members के पास थे, जो हमारे freedom fighters envisage करते होए, लड़ते हुए आये थे, और जो हमने future में देखना था, तो इस question में आप बहुत ही beautifully past present, यानि present मतलब उस वक्त का present, जब preamble बना था, और future के बारे में बात कर सकते हो, past यानि freedom struggle के जो philosophies थी freedom struggle के जो ideal थे, वो preamble में लिखे होए हैं, यह बता सकते हो है न, sovereignty, justice यह सब की requirement हमें थी representation की requirement थी हमें equality की requirement थी, present मतलब constituent assembly में जो लोग present थे, उनकी क्या requirement थी, देश को लेके, है न कि वो republic होना चाहिए, ठीक है वो जो है, एक democracy होनी चाहिए democratic republic हमें चाहिए, उस वक्त के लोगों की क्या requirement थी, और future के लिए, आप यह देखोगे कि future में भी जो philosophy थी हमारे देश की, उसे reflect किया गया, तो future में हम justice, liberty, equality, fraternity चाहते थे हमारे देश में, unity और integrity चाहते थे हमारे देश में, हमने even preamble में change भी लाया, socialist और secular principles को उसमें include किया, ठीक है although secular जो principles है, वो पहले से ही हमारे समविधान में थे, पर फिर भी आगे जाके हमने उनको change किया, तो इस से आपको पता चलता है, कि हमारे constitution का दर्शन है, एक और चीज, हमारे constitution के अंदर जो बाकी जगा पे articles है उसको यहाँ पे आपने map करना है you understand the point, जब आप से पूछा जाए कि philosophy of constitution क्यों है preamble तो समविधान में जो बाकी जगा पे चीज़े है ना, उनको preamble के words से link करना है, for example equality को आपको link करना है fundamental right to equality के साथ इस answer के अंदर, similarly आप जब justice की बात करते हैं social justice की बात करते हैं, तो आपको directive principles को link करना है यहाँ पे, तो यह linkage अगर आप provide कर पाते हैं, तो आपका answer holistically अच्छा रह जाएगा, बढ़िया रह जाएगा, otherwise you'll just be talking in general, question तो पूछ रहा है कि preamble philosophy क्यों है, भारत के समविधान की, तो भारत के समविधान के articles का इस्तमाल आपने यहाँ करना है I think this much is enough, बाकी आप यह framework जो है, वो हमारे telegram channel से भी download कर सकते हैं, anyways चौथा सवाल, बहुत ही simple सवाल, 42nd Constitutional Amendment Act को, revision of Indian Constitution क्यों बुला जाता है, 8 marks का सवाल है, 8 marks का सवाल है इस question के अंदर आपने जितना भी 42nd Amendment के बारे में पढ़ा है, वो सब लिख दोगे and I am very sure that once you read polity once you read the relationship between the fundamental rights and directive principles of state policy, this is the most important act you will read and along with that, in several chapters you must have seen that 42nd Amendment has made a great change, तो इसको mini constitution भी बोला जाता है जैसा कि हम जानते हैं इसे mini constitution भी बोला जाता है इस प्रियंबल से ही शुरू होते हुए हजारों changes हजारों मतलब figuratively speaking मतलब hypothetically speaking actual में नहीं है हजार, लेकिन बहुत सारे changes इसने सम्विदान में किये जैसे कि इसने socialist secular integrity शब्दाइड किया इसने scope जो है article 31C का scope जो है वो increase कर दिया ये कहा कि हम किसी भी fundamental right comment कर सकते हैं किसी भी directive principle को implement करने के लिए ठीक है? और इसने बहुत सारी चीज़ें करने की कोशिश की Supreme Court की jurisdiction को restrict करने की कोशिश की कई सारे नए directive principles introduced किये तो ये सब कुछ मैं अपने important constitutional amendment acts वाली series में detail में cover कर चुका हूँ करें जब भी polity के basics revise करने हैं तो constitutional amendments को जरूर revise करना है और वहाँ पर मैंने तकरीबन तकरीबन 30-40 constitutional amendments detail में discuss किये हैं from both means and prelims perspective तो please link में description में link डाल दिया जाएगा उसको आप देख लिएगा वीडियो को चलिए तो 40 second amendments से बहुत सारी चीज़े हुई जिसकी वज़े से उसे कहा जाता है कि वो mini constitution है या revision of Indian constitution है although 44th amendment जो आया 78 में 1978 में जो 44th amendment आया उसने बहुत सारी चीज़े reverse करने की कोशिश की खास तोर पे जो emergency जुड़े प्रावधान थे emergency से जुड़े जो provisions थे उनमें बहुत सारे changes भी लेके आया so इसको आप refer कर लीजेगा और इन में से सारे लिखने की जरुवत नहीं है because of course you will not be able to write so much in 125 words इसमें से 3-4 जो major changes है emergency को लेके जो changes है preamble के अंदर जो changes है directive principles को लेके जो changes है इसी लिए उसको आप highlight कर दीजिएगा anyways transparency and accountability are complimentary to each other ठीक है तो ऐसे तो आप मुझे कहोगे sir कहा exam में court याद आता है लेकिन अभी याद कर लो हो सकता है अगले means जब भी लिखोगे जहें कहीं पर भी लिखोगे तो कभी भी governance से जुड़ा सवाल आता है तो इसमें इस तरीके से start कर सकते हो if liberty and equality as thought by some are chiefly to be found in a democracy they will be best attained when all persons alike share in the government to the utmost इसके दो meaning निकाले जा सकते हैं Aristotle की statement के एक meaning यह कि governments government participatory होनी चाहिए government participatory होनी चाहिए लेकिन मैं अगर इसको नए context में देखूँ तो sharing का मतलब मैं यह भी देख सकता हूँ कि लोगों के साथ maximum information sharing की जानी चाहिए अगर वो participate directly नहीं कर सकते तो वो indirectly कैसे कर सकते हैं अगर आप उनके साथ information share करते हो this is very obvious कि transparency and accountability complimentary ही होते हैं लेकिन उसको answer में कैसे बताना है पहले तो शुरुवात में बताना है कि जो good governance के 8 attributes होते हैं आप world bank के good governance के attributes तो रटा मारने हर किसी candidate को पढ़ते ही हैं ठीक है accountability, responsibility, transparency effective and efficient government equity and inclusiveness, consensus oriented and participative government ठीक है यह जो मैंने बताया है यह world bank के 8 attributes है good governance के ठीक है accountability, responsibility responsiveness, transparency effectiveness, efficiency, equity consensus oriented, participatory governance तो यह जो यह इसके component है उसमें transparency और accountability सबसे ज़्यादा important होते हैं फिर आप बताऊगे कि accountability without transparency कैसे होगी accountability that means people or any organization holding someone accountable, holding someone responsible can only happen if they have the entire truth about the proceedings और if they don't have the entire truth it will be imperfect इसमें आप recent example दे सकते हो कि five eyes का जो spy वाला alliance है यानि secret intelligence agencies का alliance है USA, New Zealand, Australia, Canada इन सब के बीच में उनकी transparency तो नहीं है तो वो इंडिया से किस तरीके से accountability मांग रहे हैं पता नहीं transparency without accountability now this is ULTA जहाँ transparency है लेकिन accountability नहीं है वहाँ पर एक toothless tiger या apathetic society वाली feeling आईगी मतलब आपने सब open रखा है system को लेकिन कोई भी उसकी remedy के लिए procedure नहीं है so if there is corruption it is open corruption but there is no remedial procedure for that procedural safeguard ही नहीं है grievance reversal mechanism ही नहीं है अगर transparency है बिना accountability के वो चल रही है तो इसका मतलब दोनों एक दूसरे के बिना coexist नहीं कर सकते हैं culture of secrecy की भी बात कर सकते हो जो second ARC बात करता है official secrets act 1923 के बात से हमारे यहां culture of secrecy पैदा हुआ है उसको हमने translate किया RTI के through also दो और additional point लिख देना accountability must be continuous not episodic ठीक है ऐसा नहीं है कि 5 साल बाद ही नेता जो है अपनी शकल दिखाता है 5 साल बाद या कुछ समय बाद ही जो है साल साल बाद audit होता है every year audit will be there ठीक है continuous monitoring accountability होनी चाहिए जिसके लिए e-governance बहुत जादा important है आग e-governance का भी question है transparency must be complete not partial or selective accountability continuous होनी चाहिए और transparency complete यहां पर spelling के लिए माफ कर दीजेगा मुझे तो transparency जो होनी चाहिए बिलकुल complete होनी चाहिए partial नहीं होनी चाहिए partial मतलब कि joint secretary से उपर वाले बंदे से आप नहीं पूछ सकते हो उससे नीचे वाली ही file अवेलेबल होंगी सारी and ultimately you need to disclose the you need to have transparency that is complete यह बात आप end में लिख देना है चलिए self-help group again very basic question very basic जानकारी जो generally हम पढ़ते ही है analytical note देना है composition पे देना है functions पे देना है तो शुरू हो जाएंगे definition से कि self-help group क्या होता है self-governed peer-controlled information group informal group of people with similar socio-economic background and having desire to collectively perform common purpose तो SSG की composition में composition बहुत important है क्यों क्योंकि number one ऐसा नहीं है कि यहाँ पे nominated या elected representatives आने वाले यहाँ पे जो gram सभा के आम लोग होंगे वो आएंगे second composition क्यों important है कि इस group का छोटा होना बहुत ज़रूरी है यह expansive एक group नहीं हो सकता क्योंकि इसकी जो beauty है वो small groups के अंदर ही develop होती है तीसरा इसमें women centric जादा है ठीक है women centric जादा है अब आप यह dashboard देख लो यह dashboard मैंने day nrlm की website से लिया है ठीक है giving them full credit कि मेरा collect किया हुआ collect किया हुआ data नहीं है ठीक है दीन दिया लंते हो दे योजना national rural livelihood mission के through मैंने यह data collect किया है data collect तो क्या ही किया है मैंने वहाँ से एक data का dashboard उठाया और आपको बता दिया कि भारत में कितने sg promote किये जा रहे हैं फिलाल कितने household जो है mobilize हो चुके हैं नंबर of carder कितना हो चुका है यह सब चीजें यहाँ पर बताई जा रही हैं तो आप जब भी sg के बारे में बात करें तो उसे एक voluntarily small social economic upliftment women led और saving organization के तोर पे देखेंगे तो 4-5 characteristic आप रट लेंगे sg के जब भी इसे जड़ा सवाल आता है तो उसको लिख देंगे इसके functions को भी analyze करने को कहा था तो यह सब इसके functions है small amounts को regularly save करने की मदद करना mutually agree करना कि वो एक fund में contribute करे collective decision making लेना कि sg आगे किस तरीकी की कारवाई करेगा collective borrowing करना वो भी phase wise मतलब पहली चरण में आपको 10 लाक 20 लाक रुपे नहीं मिल जाएंगे पहले छोटे लोन मिलेंगे micro loans मिलेंगे ठीक है peer pressure के through repayment mechanism को ensure किया जाता है कि एक दूसरे को आप बोलते हो कि अगर तुमने ये जितना तुम्हारा share है वो वापिस नहीं दिया तो पूरा sg जो है वो default कर जाएगा और जब default कर जाएगा आगे loan नहीं मिलेगा ठीक है conflict की resolution होना mobilization empowerment of women होना poverty alleviation ये सारे के सारे functions ये perform करता है what you don't have to miss in this answer is a few examples ठीक है क्योंकि ये तो बाकी सब लिख लेंगे रटा मार के चले जाएंगे previous year question देख लिया होगा उन्हेंने UPSC, UPPSC का और उन्हें पता होगा कि SSG important topic है लेकिन आपको differentiate करने के लिए यहाँ examples रहेंगी उसकी example दे सकते हो और जो दो सब को याद रहती है वो last में, सेवा और कुडुमश्री ये सब को याद नहीं रहेंगी ये वाली तो सभी को याद होती है most of the aspirants know about Self-Employed Women's Association गुजरात के अंदर, श्रीमती ईलाभट की leadership में फॉर्म होई थी और कुडुमश्री जिसके रिसेंटली 25 साल पूरे होए थे 25 यर्स पूरे होए थे और it is a profit-making SSG ये profit-making SSG's का collective है self-help group नहीं रहा है ये collective है, cooperative की तरह काम कर रहा है तो इसे लिए आपने समझना है कि examples इस answer की जान है 7th question, again basic जानकारी अगर आप e-governance पढ़ते हो ICT पढ़ते हो तो basic points है इसमे discuss करना है आपने और ये थोड़ी सी मुझे doubtful भी लगी English की क्या कहना कह चाते है कि application of ICT is for delivering government service मतलब is one of the application मानता हूँ मैं कि एक application government service delivery है लेकिन crux of the question आप समझ गए न कि इसके बारे में चर्चा करनी है discussion करना है discussion करना है तो पहले आप बता दो कि ICT के use को कहते है e-governance है न और भारत में e-governance plan जो है काफी समय से चल रहा है 2006 से ही चल रहा है और अब digital India mission के थूँ उसे और जादा next level पे ले जाया जा रहा है then you will talk about कि कहां कहां मदद हो सकती है और again इसमें भी the जान, the रूह, the soul of the answer is going to be your example कहीं question में example valuation होती है लेकिन कहीं question में example के तूँ ही difference create होता है और यह difference यहां create होगा जब आप सारे के सारे application बताओगे कि e-governance की applications क्या क्या है there can be multiple examples यह तो मैंने बस एक generic आपको examples दी है आप खुद से भी examples ढूण सकते हो ताकि वो आपकी unique examples हो कहीं source से ना मिली हो और वो आप answer के अंदर quote कर सकते हो ठीक है तो information access websites के थूँ dashboards के थूँ online marketplaces online auction and bidding land records bill भरना authentication of documents करना digilocker यह सब बता देना e-pramad जीवन प्रमाण यह सारे example है service delivery की ओके तो यह अब आप समझना है कि किस तरीके से ICT आ रहा है यह pointers बहुत important है क्योंकि discussion करना है इसलिए service delivery points कैसे होंगे कहां से बनेंगे मतलब किस चीज का इस्तमाल करके आप service delivery करेंगे या तो websites का इस्तमाल करेंगे या common service centers या civic service centers CSE का इस्तमाल करेंगे या mobile applications का इस्तमाल करेंगे जैसे among application होगी या PM Vani का इस्तमाल करेंगे जो recently Wi-Fi को एक PCO की तरह PDO के थूँ प्रोवाइड करना जाता है public data operators की तरह प्रोवाइड करना जाता है ठीक है चलिए अब this is a bit of a tricky question क्यों क्योंकि examine the increasing powers and roles of prime minister it is a political question why because constitution में तो कोई ऐसा amendment नहीं हुआ सम्मिधान में तो कोई ऐसा change नहीं आया बदलाव नहीं आया जिससे prime minister की powers increase होते होए दिखी होगी और in general भी हम इस तरीके के सवाल prepare नहीं करते तो इसमें क्या करना है दिमाग का इस्तमाल वैसे तो सभी में करना है लेकिन इसमें instantly करना पड़ेगा क्या करोगे वहाँ जाके सबसे पहले तो articles लिख दोगे है न कि 74-75 के अंदर है अब आप बताओगे कि जो existing powers है PM की वो flow chart के थूँ बता देना जो basically आप पढ़ते हो PM की executive क्या होती है legislative क्या होती है इस तरीके से 2-3 point बना के लिख देना now increasing क्यों लग रही है आपको इसके 5 point में देता हूँ एक क्योंकि absolute majority वाली सरकार है cabinet committees are head by the prime minister new cabinet committee भी जो बनाई गई थी दो वो भी prime minister द्वारा head की जाती organizational head बहुत सारी organizations के prime minister है ऐसा पहले भी था बट अभी के examples है नीतियायोग national ganga council CSIR वगेरा के तो पहले से भी head थे prime minister and membership of several committees बहुत सारी appointment committees में भी जितनी भी नई committees बन रही है उसमें prime minister जरूर member रहते है जैसे election commissioner वाली फिर lesser use of presidential veto तो last हमने देखा था Dr. E.P.J. अबदुलकलाम ने presidential veto का इस्तमाल किया था लेकिन यहाँ पे आप इसका कम इस्तमाल देखते हो इससे क्या लगता है आपको इससे यह लगता है कि prime minister अच्छे से manage कर रहे है कि president जो है वो अपनी discretion का इस्तमाल कम से कम करे और आखरी है political perception political perception से ऐसा लगता है new parliament building हो गई opposition party के allegations हो गई है ना तो political perception भी इसका एक कारण है ठीक है तो prime minister office का भी एक point लिख सकते हो PMO most of the decisions being taken by PMO for example de-monetization के time पे PMO का increasing role देखा गया तो यह 6th point यह भी लिख सकते हो अब यह point आपने लिख दिये आप देख लीजी आप government सरकारी service का exam दे रहे है तो आप इस तरीके के political आरोप लगा के छोड़ नहीं सकते answer को चाहे आपने points दिये है even if you have given you know evidence you need to back up with the counterpoints ठीक है अब back up with the counterpoints कैसे करोगे कि Prime Minister is supposed to be de facto head सम्मिधान ने सोचा ही था कि Prime Minister के पास सारी powers होनी चाहिए parliamentary position में कोई बदलाव नहीं आया है मतलब Parliament की position अभी वी वैसी है दो बारी no confidence motion आया ठीक है कोई रोक नहीं सका उसे तो 2018 में, 2023 में दोनों बार no confidence motion आया लेकिन अब democracy का principle ही ही है कि majority जीतती है तो क्या किया जाए कोई ऐसा reform या law नहीं है जो without widespread public acceptance accept हो जाए जैसे farm laws जब लाए गए तो बहुत जादा protest हुआ, बहुत जादा चर्चा उसके उपर हुई और उसको वापस लिया गया ठीक है decisions taken by cabinet meetings क्यूंकि parliamentary democracy है और cabinet meetings के अंदर जो फैसले लिये जाते हैं उनको मानना यह parliamentary convention है, यह British Parliament system में भी चलता है, हमारे में भी चलता है तो ठीक है, ऐसा सब हो सकता है कि लग रहा हो, लेकिन हमें counterpoint 2-3 देने पढ़ेंगे, we have to give 2-3 counterpoint, आखिर में इसमें क्या करोगे आप, इसमें पूछा है, how does it impact the other institutions तो क्या impact होएगा भई judiciary को लगेगा कि executive जो है, interference कर रहा है ठीक है, legislature को लगेगा कि, मेरी committee के pass bill नहीं जा रहे हैं, है ना कोई private member bill पास नहीं हो रहा है, यह सारी चीज़े लग सकती media को कुछ भी लग सकता है so media is an important role to play media has also will get impacted because it will portray the government as someone or some entity that is ruled by one person, है ना तो जितना एक individual की power में increasing perception आपको नज़र आएगी उतना उसकी perception public में भी दिखाई देगी, साथी साथ civil society का role जो है वो active हो जाता है और जादा democratic reforms की वो demand करते हैं, जैसे कि electoral bonds के खिलाफ जो है वो petitions वगेरा डायल करते हैं, ताकि यह लगे कि किसी तरीके से अब civil society को यह active role प्ले करना है, ठीक है? चलिए next आते है, ninth question इसके तीन पार्ट है how does the federal structure in India accommodate diverse need and aspiration of different states? अब इस फले question को आप चार mechanism से बताओगे कि भारत का जो structure है कैसे अलग-अलग states की अलग-अलग aspirations को manage करता है, पहले तो constitution में ही हजारो mechanism है ठीक है, distribution of power जो है वो defined है, scheduled or tribal areas है, article 371 है, अलग-अलग states के लिए अलग special provisions है, constitutional amendment type 2 है, जिसमें आपको article 368 में दोनों houses of parliament की majority और 14% states की majority भी चाहिए तो constitutional mechanism तयार है legal mechanism भी तयार है interstate river water dispute, official language तो हर state अपनी official language रख सकता है ठीक है, institutional mechanism भी तयार है उसके लिए, interstate council है regional council है, zonal council है नीती आयोग है, ठीक है, यहां zonal council भी लिख देना, statutory bodies statutory organizations और आखिर में informal mechanism तो चली रहा है, तो protest, agitation, civil society participation, इसमें आप judicial mechanism भी बता सकते हो कि article 131 का इस्तमाल करके, 32 का इस्तमाल करके, 136 का इस्तमाल करके जो है judiciary को भी approach किया जा सकता है, तो accommodation इस तरीके से हो रहा है, अब आपने बताना है challenges के हैं, और यह साल भर, throughout the year we have discussed in several of our YouTube videos as well, कि जितने भी center state के challenges हैं, वो दो type के हैं, एक है legacy challenges, हमेशा से चलते आ रहें एक recent times में challenges, ठीक है तो इतना detail में तो यहां बताना नहीं है, are there any challenges पूछा है, तो बता देने है, role of governor, central agencies, all India services financial relations, now how are they addressed, they are addressed using that same mechanism, मतलब यह same mechanism, तो constitutional mechanism के तहत, आप financial problem solve करते हो, कैसे, GST council का इस्तमाल करके, ठीक है legal mechanism का इस्तमाल करके, आप tribunal बनाते हो, है न institutional mechanism का इस्तमाल करके आप regional council meeting में जाते हो हाली में, regional council की meeting के अंदर, जो chief minister है, पंजाब के, उन्होंने यह बात रखी सामने, center के साथ, that we want some of the compensation, some of the financial requirements we have, तो यह mechanism involved हो रहे हैं, यह circular उसमें जाएगा, कि यही mechanism इस्तमाल हो रहे हैं, the same mechanism that we mentioned, फिर आता है, question, what alternate mechanism of dispute resolution have emerged in recent years, how far have they been effective, ADR, alternate dispute redressal mechanism, यानि कि जो हमारा triangle है justice का, supreme court, high court, और district and subordinate court, इस से बाहर जहां dispute resolution होता है, उस सब को बोलेंगे, ADR, alternate dispute redressal, now you may talk about tribunals here, but मुझे लगता है कि tribunals के बारे में यहां बात करना, avoid करना चाहिए, वो इसी लिए, क्योंकि tribunals भी quasi judicial bodies ही होती है, और ऐसा होता है कि ऐसा आप कह सकते हो, कि passing reference दे सकते हो, tribunal का, but don't go in detail, क्योंकि tribunal की बात करोगे, तो वाँ भी detail में बात करनी पढ़ सकते हैं, anyways, pendency of cases कितनी है, यहां से introduction दे दो, कि 5 करोड, 5.5 करोड से उपर pendency है, इसलिए ADR बहुत ज़ादा जरूरी है, हमारे जो laws हैं, कानून हैं, उसमें ही ADR के प्रावदान है, तो अगर आप civil procedure code देखोगे, अभी तक, फिल हाल तो यह civil procedure code के नाम से ही जाना जाता है, civil procedure code देखोगे, उसका section 89 देखोगे, तो वहाँ पर बताया गया है sir, कि arbitration, conciliation, judicial settlement, mediation, इन सब के through, जो है, आप out of court settlement कर सकते हो, आप act का नाम भी बताओगे, कि जो arbitration, conciliation होती है, वो इस act के तहत होती है, legal services authority act के तहत, लोक अदालत वाली settlement होती है, और mediation के लिए इसी साल, September 2023 में ही एक bill आया है, जिसका नाम है, Mediation Act 2023, बिल मतलब वो आप act बन चुका है, कानून बन चुका है, इस table को ध्यान से समझना है, इस table के अंदर बताया गया है, कि तीन तरीके के ADR है, alternate dispute redressal, एक है arbitration, एक है conciliation, एक है mediation तीनों में आप एक neutral third party के पास जाते हैं, लेकिन उनका जो role होता है, वो different है arbitration के अंदर, दो parties, एक neutral third party के पास जाती है, वो neutral third party पहले से ही decide की जाती है, मतलब, it is already decided in their agreement with each other that if there is a dispute between us, we will go to that arbitrator हम उस arbitrator के पास जाएंगे arbitrator जो award देता है उसे binding माना जाता है मतलब, आपको उसे मानना पड़ेगा you cannot reject that award तो यह strict है, थोड़ा सा strict है फिर जब conciliation की तरफ जाते हो तो conciliation में कोई pre agreement नहीं चाहिए होता है आप dispute arise होने के बाद भी जा सकते हो किसी third party के पास और बोल सकते हो कि जी हमारा यह मामला हो गया मसला हो गया, इसको resolve करवा दीजिए conciliator का जो suggestion होता है recommendation होता है, वो non-banding होता है similarly, mediator जो है वो facilitator की तरह काम करता है यह और भी जादा informal system है यहाँ पे non-adversarial तरीके से resolution किया जाता है मतलब mediator कहता है कि आप लोग यह 3-4 बातों पे आपस में बात करो, आपस में discuss करके मेरे पास solution लेके आओ मैं आपको बोलूँगा, हाँ, यह solution मुझे लगता है सही है, both of you please sign an agreement, तो यह थोड़ा सा mutually discussion को facilitate करने वाला बंदा है, mediator which is non-binding, again non-binding तो यह सारी चीज़े हमने अपने courses में भी बहुत discuss की है even mediation act हो गया, लोग अदालत हो गया ठीक है, लोग अदालत gram नयाले, all these are the modes of alternate dispute redressal इनकी performance के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए कि despite this, there is less awareness ठीक है, infrastructure and funding issues are still there ठीक है, तो इस तरीके से आप assess करोगे और pendency अभी भी है pendency resolve नहीं हो पाई है तो अभी भी बहुत काम करना बाकी है in the domain of ADR alternate dispute redress 11th question, बिल्कुल basic question है, again basically आप जानकारी लेते हो, civil servants की role of civil servants को clarify करना है democratic process को strengthen करने के लिए, तो इससे आपको क्या करना है, democracy के क्या principles होते है, एक democracy के क्या principle होते है, free and fair election होना चाहिए पहला, दूसरा एक unbiased तरीके से वहाँ functioning होनी चाहिए, किसी तरीके का discriminatory या discrimination वाला action नहीं होना चाहिए, वहाँ peace और harmony का महाल होना चाहिए, तभी democracy बहाल हो सकती है, तभी जो है, जैसे जमुन कश्वीर में कहते है न, कि why democracy is not returning, because peace is not there, तो internal security maintain करना, goals और priorities set करना, तो policy making से policy implementation तक, ठीके again I don't need to discuss with you, यह बहुत ही, जब आप basics पढ़ते हो न, services के, तो वहीं पर आपने clarification दे देना है, थोड़े से counter points जरूर दे देना इसमें, counter productive points, जैसे की bureaucracy अपने आप में democracy के antithetical है, why, because they are not elected people, these people wield a lot of power and they are just appointed by the UPSC, और other recruitment agencies, ठीके, तो politicization होती है, corruption होती है, जो भी इनके issues है, वो भी highlight कर देना, steel frame से शुरुबात करोगे, बढ़िया है, बारवा जो question है, बारवा question है, what is citizen charter, what is its role in welfare of citizens, ठीके, तो citizen charter is basically what you call a document, citizen charter is basically a document that lists out the goals and aspirations as well as, as well as, the obligations towards the citizens, ठीक है, तो citizen charter में एक vision होना चाहिए, एक mission होना चाहिए, एक objectives होने चाहिए, और इस document को आपको publicly display करना है in your premises, जिस भी department या ministry या मंत्राले के अंदर आप citizen charter आप operate करते हैं, वाँपे citizen charter को display करना है, साथ ही साथ आपकी website के ओपर ये clearly mention होना चाहिए, इसमें क्या बताते हो, आप बताते हो कि service delivery कि क्या parameters है जिस पे आपको judge किया जाए, this is exactly वो accountability transparency वादा, ठीक है, तो जब आप बता देते हो कि अगर आप हमारे hospital आएंगे, तो यहाँ पे आपको check-up करवाने में इतना time लगेगा, इतनी fees है है न, अगर आपकी report दे है lab के अंदर, तो इतने घंटों में आपको report मिल जानी चाहिए, so it sets the standards, it sets the standards of service delivery, and if the organization does not meet the standards, because they are transparent they will tell you, they will meet not if they will not meet the standards, you can hold them accountable, ठीक है तो अगर आपने good governance करनी है, तो आपके पास तीन चीज़े होनी चाहिए, according to the सेवोत्तम model, सेवोत्तम model के हिसाब से आपके पास तीन चीज़े होनी चाहिए, पहली citizen charter होना चाहिए, दूसरा grievance wrestle होना चाहिए, और तीसरा effective service delivery होनी चाहिए, तो जो good governance है, वो कहीं यहाँ लाए करती है यह diagram आप बनाके आजाएंगे इस question के अंदर, फिर आप बताएंगे कि citizen charter कैसे help करता है, citizen charter standard set करता है, citizen charter accountability mechanism तयार करता है, citizen charter help करता है awareness generation में, कि यहाँ कौन-कौन सी सुवधाय available है, citizen charter participatory governance में help करता है, क्योंकि जानकारी जितनी ज़्यादा spread होगी उतने ज़्यादा participative लोग वहाँ पे आएंगे, ठीक है, so all these aspects आप governance में पढ़ते हैं, I hope जहाँ भी पढ़ रहे आप जिस तरीके से भी पढ़ रहे हैं, यह बहुत ही basic concepts हैं, और इनको answers के तोर पे इस्तमाल करना यह हम यहाँ आपको सिखाते ही हैं, through our multiple courses, तो यह 12 question आये थे UPPCS के अंदर, जिनको आप easily tackle कर सकते थे, यदि आपने एक comprehensive तरीके से तयारी की होती, खास तोर पे mains exam की, तो इसी के साथ UPPCS हमारा जो prelims come mains batch है, प्रहार, उसके बारे में मैं आपको चंद शब्दों में बताना चाहूंगा, हमारे इस course के अंदर आपको topic wise lectures मिलने वाले हैं, relevant previous year questions का discussion होगा इन सभी lecture में, तो जितने भी PYQ होंगे, वो cover किये जाएंगे comprehensively, और state PCS में PYQ cover कर लो, तो 60% battle is won, subject wise current affairs की compilation भी आपको मिलेगी, UP specific current affairs की भी compilation मिलेगी, so it is not only generic, it is UP specific as well, ठीक है, तो practice MCQ और mains के question, अलग से telegram group, यह सब आपको provide हो जाएगा, इस particular price पे, ठीक है, तो जल्द से जल्द enroll करें discounts also, अभी इस पे discounts भी चल रहे होंगे, तो आप इन numbers पे contact करें, email ID पे हमें mail करें, यदि आप हमार साथ जुड़ना चाहते हैं, नहीं तो हम YouTube पे तो आपकी सेव में हमेशा हाजर है, धन्यवाद और मिलते हैं आप से अगले session में, आजी, तो UPPCS GS2 international relations, पता है कितने number का आया, 60 marks का, कुछ सवाल 8 नंबरी थे, कुछ सवाल 12 नंबरी थे, 60 marks का आया राया है, 6 सवाल, जो कि इस बात पर emphasize करते हैं, कि current affairs उतने ही जरूरी है, UPPCS के लिए उतने ही जरूरी है, UPPCS के लिए, तो आईए इन 6 सवालों का discussion, analysis, यहां पर हम करते हैं, ब्रीफ ही रखेंगे, जादा time नहीं लगाएंगे, तो यह तो आपको बता ही होगा ना, कि देखिए, इसमें जो 8 marks के जो questions हैं, जो के short answer questions हैं, उसकी word limit 125 word है, और जो लंबे हैं, याने के 12 marks के जो questions हैं, उसकी word limit 200, याने के 200 word limit 12 marks के questions की हैं, तो यह word limit के बारे मैं उम्मीद करता हूँ, आपको पता होगा, यदि आप UPPCS के paper से और pattern से वाकिव हैं, question था, question number 8, आपके question paper में, GS2 के, the failure of Sark forced India to strengthen BIMSTEC, explain, अब देखिए, यह Sark versus BIMSTEC, यह कितनी बार हम comparison UPSC में भी बढ़ते हैं, statement बहुत सरल है, कुछ ज़्यादा घुमा फिर आके नहीं पूछा, answer करना भी relatively easier है, क्या demand है सांसर की, question की demand क्या है, सार्क के बारे पेरे बताएंगे कि सार्क 1985 में स्थापित हुआ था, सार्क में कौन से देश हैं, उसके बारे बात करेंगे, BIMSTEC के बारे बात करेंगे कि BIMSTEC की स्थापना, जैसे कि 1997 में भी थी, BIMSTEC में कौन से देश हैं, तो BIMSTEC को हम Bangkok Declaration से भी हम कहते हैं था, BIMSTEC Bay of Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Cooperation, 1997 में, Under the Ages of Bangkok Declaration, आपका BIMSTEC ब्लॉक बनता है, सार्क की बात करते हैं, तो सार्क 1985 में, काटमंडू में बनता है, शॉटकमिंग क्या रही हैं, South Asian Association of Regional Cooperation की सार्क की शॉटकमिंग क्या रही है, पोटेंचल क्या है BIMSTEC का, और क्या-क्या ऐसे कदम उठाए गए हैं, BIMSTEC को मजबूत बनाने के लिए, सार्क कौन से देश आते हैं, सार्क माइनस अफगानिस्थान की ही बात करें, अफगानिस्थान, बांगलादेश, भुटान, इंडिया, माल्दीव्स, नेपाल, पाकिस्थान, स्रेड़ंका, BIMSTEC में पांच साउटेशन देश आते हैं, और दो साउटी स्टेशन देश आते हैं, कौन से, म्यानमार और थाइलेंड, BIMSTEC में, मौल्दीव्स, पाकिस्थान, अफगानिस्थान नहीं आते हैं, उसको छोड़के बाकी जो दब देश थे, सार्क में, वो सब BIMSTEC में आते हैं, देखें, आपको ये भी बताना चाहूँगा, कि सार्क की मीटिंग 2014 के बाद, 18th सार्क समिट हुआ था, 2014 में, उसके बाद सार्क फोरम में मीटिंग हुई ही नहीं है, 2016 में उरी पे हमला होता है, 2019 में पुलवामा पे हमला होता है, तो हमारे प्रधान मंतरी कहते हैं, कि हमको बादचीत करने में प्रॉब्लम नहीं है, हम तो एक stronger regionalism, हम तो चाहते हैं कि साउटेशिया में regionalism मस्बूत हो, लेकिन हम क्या करें, अगर हमारे पडोसी देश, सार्क में कोई meeting नहीं हुआ है, अब अगें shortcoming की बात करें, तो इसमें कोई rocket science की बात नहीं है, क्या इंडिया नेपाल के जगड़े है सार्क में, क्या इंडिया मालीव के जगड़े है, territorial conflicts हो, थोड़े बहुत है आपस में कुई जगड़े हो, misunderstandings हो, वो तो हर एक देश की रहती है, लेकिन जादा तर, जो हम main broader, अगर हम समझें, जो conflict within सार्क है, वो है इंडिया पाकिस्तान का, जो मुद्दा है, जो विबात है, इंडिया पाकिस्तान के मुद्दों के कारण, disputes और differences के कारण, सार्क, जो के बहुत ही ambitious vehicle माना जाता था, to promote regional cooperation and to also promote regional trade, वो particular vehicle आज के टाइम पे, वो particular organization आज के टाइम पे defunct है, तो लेकिन इंडिया cannot ignore South Asia, बात समझ रहे हैं कि इंडिया को South Asia में relevance बनाने के लिए, एक alternative जरिया ढूड़ना पड़ेगा, तो जैसे Bimstick एक alternative route आता है, एक alternative जरिया हमार ली बनता है, जिसके चलते हम South Asia और even South East Asia में अपनी cooperation बढ़ा सकते हैं, इंडिया दोनों ही forums का member है, सार्क का भी है, Bimstick का भी है, और क्योंकि style relation इंडिया और पाकिस्तान का रहा है, इसके कारण सार्क में जो objectives हैं, वो completely achieved नहीं हो पाए थे, और इसके कारण भारत ने focus अपना shift करा है Bimstick के उपर, Bimstick एक जादा, मैं जरा चश्मा पहन लेता हूँ, बड़ा आंखों पे pressure पड़ रहा था, Bimstick एक जादा बहतरीम platform माना जाता है, वो regional cooperation, क्योंकि Bimstick में पाकिस्तान नहीं है, और क्योंकि Bimstick में पाकिस्तान नहीं है, तो इसके कारण अकसर यह दिखा गया है, कि पाकिस्तान ने कई ऐसे ambitious initiatives, जो के भारत के द्वारा promote करे गए हैं सार्क में, उसको रोका है, जैसे केतना कि टांग अड़ाने वाली बात होती है, तो पाकिस्तान ने हमेशा टांग अड़ाई है, अब जैसे 2014 में, मुझे याद है, तब मैं UPC की त्यारी ही करना था, तो मुझे याद है कि जब मोदी जी काटमंडू गए थे सार्क की summit में, तो वहाँ भारत ने suggestion दिया था कि हम एक motor vehicle agreement बनाते हैं, यानि कि seamless connectivity सब सार्क देशों की बीच में, यानि कि अगर आपने बाहरोड ट्रावल करना है पाकिस्तान से इंडिया, इंडिया से अब नेपा आगे अगर आपने अफगानिस्तान से पाकिस्तान, पाकिस्तान से इंडिया ने तो land connectivity की बात हुए भी लेकिन पीछे कौन हटा, पाकिस्तान, हमने South Asian satellite dedicate करी सार्क देशों को, लेकिन पाकिस्तान ने का कि नहीं चाहिए हमको आपके satellite, तो कि पाकिस्तान के अंदर वो inferiority mindset आ कोई फायदा नहीं है विकसत भारत बनने का, क्या आप जानते हैं, breaking news, few minutes series में, 4 अगस्ट 2023 को, सामने स्क्रीन पे देखेंगे, आपको एक चेहरा देखेगा, वो मेरा ही है, बहुत कूपसूरा चेहरा है, इंशाला, ये 4 अगस्ट 2023 को, ये वीडियो मैंने few minutes पे बनाया था सार्क वर्सेस विंस्टेक, क्या अच्छा है साउथ इस्टेशा के लिए, detailed analysis किया था, नहीं देखा, जाके देख लीजिए, आप अभी भी वो वीडियो पड़ा हुए, यूटियो पे तो कोई चीज उड़ती नहीं है, बड़ी होती है, unless हमारा कोई चानल हाक ना करे, उसस क्रॉस बॉर्डर ट्रेट की बात करूँ, कल्स्रोल एक्स्चेंज की बात करूँ, या अगर मैं बात करूँ के चलो पीपल-टू-पीपल रिलेशन इन्हांस करने है, लेखिए, connectivity बढने का सबसे important फाइदा क्या है, ट्रेड, South Asian region में इतना ट्रेड ही नहीं होता, हमको शु पर पड़ती है, rather than importing sugar from Pakistan, so what is the future of the trade in South Asia, so Bimstick में अगें पाकिस्तान नहीं हाता, इंडिया ने Bimstick को मिजबूत करने के लिए बहुत कोशेशे करी है, हलांके Bimstick में भी कुछ कमिया है, वो मैंने few minutes के video में भी detail में discuss किया था, लेकि Bimstick की अभी 97 से लेके 2023 तक 26 साल हो चुके हैं, लेकिन 26 सालों में Bimstick Forum की meeting के वल 5 बार होई है, which is very less, लेकिन अगें Bimstick में, लेकि Bimstick जो देश हैं वो भी around about more than 3 trillion dollar contribute करते हैं, जो GDP की बात करें, इन सभी देशों की, तो 3-4 trillion dollar के बीच में इन सभी देशों की combined GDP आती है, लगबग 20% दुनिया की जो आवादी है, वो इन सभी देशों में स्थित है, अब एक बात freetid agreement की आती है, तो FTA के idea को promote करने के लिए इंडिया ने काफी initiatives लिये थे, लेकिन अगें कंक्रीटली ये जो FTA, जो है Bimstick का वो भी materialize नहीं हो पाया है, although agreement की बात्ची तो 2004 से ही चलते आ रही है, trade, investment, tourism, disaster management, इन सभी बिशों मे नहीं कर सकता, और अगर हम सार्क की उपर जादा invested रहेंगे, तो वो बात भी सही नहीं है, हमको alternatives जोडने पड़ेंगे, तो BBIN है, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, then you have the Sasek Forum, then you have the Bimstick Forum, तो ये alternative, बेगे पार्टनी गला थोड़ा खराब है, मौसम चेंज हुआ है, तो ये कुछ alternative forums है, जो कि सार्क चार्टर में admission of new members का ऐसा कोई clause नहीं है, जो के थोड़ा flexible हो, जहां पे new members admit किये जाएं, लेकिन article 6 जो Bimstick Charter का है, वो कहता है कि नए members अगर admit करने हो, इस grouping में, वो किये जा सकते हैं, तो आने वाले समय में, यदि हम Maldives को, अगर इस forum में, अगर include करना चाहें, तो य यहां पर screenshot दे के question को भी पढ़ सकते हैं, अगला सवाल, यह कोई ऐसी बात तो नहीं है, जिसके बारे हमने बात YouTube पे ना करी हो, या आपने बात यहां ख़बारे में ना पढ़ी हो, अख़बारों में पढ़ते आ रहे हैं, 4-5 सालों से, 2017 से in fact, 6 सालों से quad के विशे को लेके टोक्यो में, जपान में, इस साल quad की जो मीटिंग होनी थी वो नहीं हो पाई, कारण वर्स, ऑस्ट्रेलिया में होनी थी, बट लेटर दिस यर वो quad की मीटिंग होगी, तो question सीधा साथा पूछा गया है, यह rational क्या है, behind India's involvement in quad, तो quad क्या है, background area briefly, objectives क्या है, quad के, rules based international order uphold करना, maritime security freedom of navigation, climate change, इन सब objectives को uphold करना, भारत का role क्या है, quad में, कुछ technical, इसमें कुछ बहुत rocket science वाली बात नहीं है, 2017 से हम देख रहे हैं कि इस grouping के उपर emphasize किया आ जा रहा है, हलांकि जो idea है quad का 2004 में, 2004 में idea यहां पे सामने आता है, because 2004 में Indian Ocean region में जो tsunami आई थी, उसके चलते हैं, एक effective mechanism ब पना सकते हैं, disaster response के लिए, कि in future अगर tsunami आती है, कोई ऐसा, you know, national disaster calamarity होती है, तो कैसे effectively respond किया जा सकता है, तो उस वकद यह idea quad देशों का float किया गया था, यह जो idea है quad का, यह brainchild था, former Japanese Prime Minister Shinzo Abe Ji का, Shinzo Abe नहीं idea float किया था, and he was very, you know, optimistic about it, he was looking forward to sort of create an architecture in the Indo-Pacific region, which can be a strong security architecture, which can contain the rise and growth of China, let's also not forget that in the Indo-Pacific region, South China Sea आता है, South China Sea में काफी ऐसे disputed islands आते हैं, जो के वास्तव में disputed तो नहीं हैं, लेकिन चाइन ने बिना किसी मतलब कि उन islands के उपर dispute create किया है, with countries like Philippines, Indonesia, Brunei, और अब यह जो छोटे देश हैं, जो island countries हैं, यह effectively को ऐसा security architecture नहीं ढूंड पा रहे थे, जिसके चलते हैं, चाइना को contain किया जा सके हैं, तो शिंजो आबे का यह idea था कि 90 से, 1990 से लेके 2000 और 2010 में भी, चाइना ने अपने naval dominance के बलबूते पे, अपने belligerence के बलबूते पे, South China Sea में, काफी island countries को intimidation किया था, कैसे इन सब देशों को एक security architecture दिया जा सकता है, हलांकि Quad एक security alliance नहीं है अपने आप में, Quad ना तो कोई effective trade alliance है, ना तो कोई effective security alliance है, बट एनिहाँ, इस question में Quad का criticism नहीं पूछा गया, इंडिया का role क्या है, उसके बारे हम बात करें, लेकि इंडिया का role केवल इंडो पैसिफिक में, वहाँ पे सरफ इस बात तक सीमित नहीं रह सकता, कि चाइना को contain करने का अगर एक objective Australia, USA और Japan का भी है, तो वहाँ पे इंडिया भी बीच में bandwagon करें, यह एक fundamental objective जरूर है, चाइना और इंडिया के territorial conflicts है, तो जहाँ पे like-minded countries की बात होती है, कि चारो देश democracies हैं Quad में, like-minded countries की बात हो रही है, चारो देशों का कही ना कहीं एक objective है, कि चाइना के belligerence को contain करना है, यह एक fundamental objective जरूर ह लेकिन इंडिया की यह चाहत भी है, यह aspiration भी है, कि इंडो-Pacific region में, इंडिया कैसे उबर सकता है as a net security provider to these island countries in the times to come. Now, देखिए अब Quad को लेके, अगेन जैसे आपको मैंने बताया कि military exercises तो हो रही है, Quad देशों के बीच में, माला बार naval exercise की बात करें, लेकिन जादा military related बाते यह military technologies exchange नहीं हो रही है. Now, इंडिया को कैसे boost मिलता है? पहली बात तो हम यहाँ पर समझें कि इंडिया को मौका मिलता है चाइना के belt and road initiative को, belt and road initiative के influence को counter करने का by participating in Quad. Now, also क्योंकि Australia, America, Japan, इन सब के common enemy चाइना है, तो यहाँ पे इंडिया को भी यहाँ पे एक leverage मिलता है, क्योंकि इंडिया एक लौता देश है, जिसके territorial conflicts हैं चाइना के साथ, land border conflict हैं चाइना के साथ, जपान के conflict चाइना के साथ जरूर है, जो सेन के कुद्यायू आइलेंस की बात करते हैं, इस चाइना सी में, लेकिन land border conflict चारों देशों में से केबल इंडिया का है, इंडिया की जो act-ease policy है और इंडिया के जो extended neighborhood policy है, उसको भी एक boost मिलता है, बढ़ावा मिलता है, इंडिया अगर Indo-Pacific में align करता है, और अगर like-minded democracies के साथ, देखिए अब पहले इंडिया घवराता था कि अगर हम अमेरिका के ज़्यादा करीब होंगे, अगर हमारे दुश्मन जो हैं, चाइना है, पाकिस्तान है, या हमारे दोस्त हैं, रश्या, अगर वो इस बात को देखेंगे कि इंडिया अमेरिका के बहुत नजदीक जा रहा है, तो वो क्या इस बात से नराज होगे, क्या वो retaliate करेंगे, लेकिन अभी भारत इस बात को लेके बहुत first है, बहुत clear है कि हम हमारी जो foreign policy है, वो autonomous है, हमारी strategic autonomy है, हम किसी देश को खुश करने के लिए या नराज करने के लिए किसी देश के साथ ना तो दुश्मन ही लेंगे, ना ही उसके साथ मित्रता करेंगे, हमारी अपना national interest अलाओ करेगा, तो हम किसी भी ऐसे देश के साथ दोस्ती जरूर करेंग कि एक billion vaccines, क्योंकि देखे, 2022 की शुरुवात में भी काफी tensions थी, omicron variant आया था, तो ये बात करी गई थी, कैसे ये इन सब देशों को, Indo-Pacific countries को तुरंत रहत कैसे पहुचाए जा सकती है, vaccine doses कैसे पहुचाए जा सकते हैं, तो vaccine metri का initiative भी, squad forum में ही integrated था भारत का, अगला सवाल बहुत सरल है, what is the significance of India's presidency in G20, discuss, अब आपके UPBCS में ऐसे भी आया था topic, meaning of G20 presidency for India, G20 को लेकि अगेन बहुत ही जादा बातचीत करी गई है, कितने सारे वीडियो बनाए है, कितनी सारी बातचीत newspaper में पड़ी है, तो अगेन भारत की जो यहाँ पे theme थी G20 presidency की, वासुदेव One Earth, One Family, One Future, और यहाँ पे भारत ने अपनी एक lifestyle approach की भी बात करी, भारत ने emphasize किया, कि देखी अभी दुनिया भर में बहुत मायूसी थी, COVID के चलते, COVID से अभी भार उबरे नहीं थे, तो रशय युक्रेन का वार हो गया, भारत ने G20 presidency के दुरान इस बात को काफी स्ने और प्यार कैसे cultivate कर सकता है, दुनिया भर के कितने भी कठोर हमारे challenges हों, चाहे वो लडाई है, चाहे वो महंगाई है, चाहे वो climate change है, चाहे वो epidemics है, इन सब को deal करने के लिए हमको आपस में एक दूसरे की सहायता करनी पड़ेगी, कोई एक देश अपने अर्थ विवस किया, अपने अर्थ विवस्था के स्थर का, अपनी economic prowess का, अपनी technological prowess का, और साथ के साथ आने वाले समय में भारत का जो गूल है, आने वाले 25 सालों में एक दिखसित भारत बनने का, और साथ के साथ एक ऐसा मौका अंतराश्य स्थर पर बाने का, जहां पे भारत को विश् Center Inclusivity पे, the concerns of least developing and developing countries पे, इन सब पे बहुत emphasize किया गया था, 200 से ज़्यादा meetings हुई थी G20 Presidency, जो के भारत के पास थी 200 से ज़्यादा G20 related meetings हुई थी, जहां पे तमाम engagement groups बनाए गये थी, और भारत का demographic dividend, भारत की जो युवाशक्ती है, इसका profession किया गया, भारत की जो urban middle class है, आ आने वाले समय में, चाहे वो urbanization की बात करे, sustainable development की बात हो, better technologies की बात हो, demand भारत में इस चीज़ की बढ़ने वाली है, हम कोशिश करना चाते हैं और हमारी इस दिशा में कोशिश भी है, हम ये बलकि अब उमीद भी कर रहे हैं, और वैसे हो भी रहा है कि भारत में विदेशी काफी आ रहा है, foreign investment, देखिया इतना बड़ा मौका, G20 Presidency, जहां पे हमने tourism को शोकेस किया, भारत के culture को शोकेस किया, एक ऐसा महाल हमने शोकेस किया कि आईए, इंडिया में इन्वेस्ट कीजी, इंडिया में वो बातावरन, इंडिया में आपको ease of doing business का बातावरन मिलेगा, इंडिया में आपको thriving startup culture मिलेगा, तो ये सब चीजें भी, ये देकी बहुत बड़ी बात है, G20 leadership भारत के लिए, इसके चलते हैं बहुत सारे ऐसे investors हैं, foreign investors हैं, जो के भारत में आके invest करना चाते हैं, gone are the days, जब ये कहा जाता था कि भारत में व्यपार करना, business करना बहुत मु काम हो सकते हैं, यहांपे विदेशी धन आ सकता है, हमारे युवाओं को बहार, foreign countries में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, भारत में कई सारी opportunities आने वहें 10-20 सालों में create की जाएंगी, multilateralism की agenda को भारत ने काफी promote किया, और साथ के साथ भारत को यहांपे मौका मिला, multifaceted diplomacy को showcase करने का, जहांपे भारत ने voice of global south, याने कि least developing और developing countries की concern को भी priority भी, इंडिया is ready for world leadership, analyze this comment, quill marks का ये question था, देखिये, क्या-क्या points आते हैं इंडिया के favor में, अभी G20 की चलो बात हमने करिये, पहली बात तो हम समझे कि भारत 5th largest economy है, sorry यहांपे 6th largest डिखा हुए, 5th largest economy है, हमन अपनी colonizing power UK को भी overtake कर लिया है, और उमीद की जा सकती है कि भारत 3rd largest, 3rd largest economy होगा 2030 तक, sorry यहांपे 2050 लिखा हुआ है, 2030 तक, भारत 3rd largest economy होगा, यह economic growth अपने आप में भारत को एक ऐसा strong platform देती है, जिसके चलते भारत अपना जो influence है, अंतराष्टिय स्थर पे एक्जट कर सकत है, युवा, युवा population, भारत के पास एक young और dynamic अबादी है, हर दूसरा व्यक्ति भारत में उसकी उमर अगर आपूछेंगे 28-29 साल की है, यह demographic dividend हमारे पास 25-30 सालों के लिए रहने वाला है, competitive advantage है, तो जाहर सी बात है कि भारत सरकार की योजनाएं और policies हमारे human capital में invest करने के होंगी, after all, यह युवा शक्ती ही है, जो के भारत को विक्सित भारत होने का सपना दिलाएगी 2047 में, आगर हम अपनी military strength की बात करें, दुनिया जहान के हमारे पास aircraft carriers हैं, दुनिया जहान के हमारे पास विमान वाहक हैं, आत्मन इन पर भारत के चलते हम अपने defense sector को boost करने की बात कर रहे हैं, जहान पर हमारी defense needs को prioritize किया जागा, चीज़ें यहाँ पर ही बनाई जाएंगी, एक rich cultural heritage है हमारा, जो के हजारों सालों पुराना है, भारत की सब्विता 5000 साल पुरानी है, क्या-क्या challenges हैं, जो कि भारत को deprive कर सकते हैं, world leadership गीन करने के लिए, गरीबी और inequality, रश्टाचार और infrastructure deficit, यह कुछ important challenges हैं, जिसके उपर भारत को काम करना पड़ेगा, और अगर इन challenges को address कर पाएं, along with addressing the environmental challenges, तो भारत तयार है, मंतराष्ट्रे स्थर पे, विश्वगरू बनने के लिए, leadership attain करने के लिए, देने एक सवाल आया, डायस्पोरा से related, यह 2023 के UPSC paper म How has the Indian diaspora emerged as an asset in the protection of national interest in America? Analyze it, देखी यह बात तो सत्य है, इस बात में कोई दो राही नहीं है, कि Indian diaspora ने एक बहुत एहम भूमे का निभाई है, as far as protecting the national interest in America is concerned, Indian diaspora, दुनिया भर में आप किसी भी diaspora के साथ compare करके देखें, हमारे जो लोग हैं, हमारे जो भाई बंदू हैं, चाहे वो Middle East में हो, चाहे वो Canada में हो, चाहे वो America में, चाहे वो Australia में, Indian diaspora is one of the largest and most influential diaspora communities across the world, 40,000,000 से जादा भारतिय अमेरिका में रह रहे हैं, चाहे वो doctors हैं, चाहे वो lawyers हैं, चाहे वो chartered accountants हैं, engineers हों, scientists हों, artists हों, और उनको काती हद तक अच्छे तरीके से अच्छी representation politics में भी मिल रही है, मिसाल के तौर पे हम America के Vice President की बात करें, Kamala Harris, UK के Prime Minister, हलांके UK के Prime Minister इंडिया में नहीं जनमे थे, उनका जनम तो बाहर ही हुआ था, लेकिन Rishi Sunak की बात करें, उनके ties हैं इंडिया के साथ, तो ऐसे बहुत सारे, अगर हम US Senate की भी बात करें, तो लगबग 5-6 जो members हैं, US Senate की, वो भी Indian Americans हैं, तो देखिए, चाहे हम अपने India के interest को advocate करने की बात हो, India के जो Indians, जो America में रहते हैं, उनके interest को advance करने की बात हो, US Congress में, क्योंकि यहां पर question में केवल America की बात करी गई है, building relationships with American businesses and organization, promoting Indian culture and values in the US, and providing financial support to India's development, let's not forget, World Bank की एक report आती है, remittances की, remittances क्या होते हैं, यानि के पैसा, जो के हमारे भाई बंदू हमें वापस भेजते हैं, अपने परिवार को भेजते हैं, अगर आपके भाई या आपके बहार कहीं रहते हैं, कैनडा में हो, अमेरिका में हो, तो यदि आपको वो पैसे transfer करते हैं, महीने के end में जाके, उसको rem Middle East, यानि के अर्भी देशों से रहीं, लेकिन अमेरिका से आए हैं, क्योंकि हमारा जो skilled workforce है, अमेरिका की जो IT industry है, उसका backbone कौन है, वहां के जो Indian workers है, जो Indian Americans है, जो वहाँ पे काम कर रहे हैं, तो खूब खूब सारा पैसा, हमारे जो भारती, जो हमारे युवा है, जो परिवार वालों को, और इसके चलते इंडिया की economic development में भी financial support दे रहे हैं, यह हमारे diaspora, इंडिन diaspora has played a key role in promoting India-US relations in the recent years, they have lobbied in the past, 2006-07 की बात करें, for the US-India nuclear civil cooperation, याद होगा 1998 में पोखरान जो टेस्ट हुआ था, पोखरान जो पोखरान निकले टेस्ट हुआ था, पोखरान ट sanction लगा दिये जाएंगे, कि इंडिया की हिमत कैसे हुई, उन्हें ने nuclear test किया, और उस वकत से लेके, 2002-2003-2004 तक भारत और अमेरिका की रिष्टे काफी, यूँ आप और डाउन रहा, लेकिन 2001 में World Trade Center पे attack हुआ और अमेरिका ने war on terror launch किया, जहां पे अमेरिका को इंडिया स जरूर हैं, क्योंकि हम एक nuclear armed neighborhood में रहते हैं, लेकिन हम इस शक्ती का प्रदर्शन ऐसे गैर जिम्यवारी से नहीं करेंगे, अगर हम पे कोई हमला करेगा, तो हमें इस energy का, इस शक्ती का प्रदर्शन करना बहुत जरूरी होगा, तो यह अपनी security, अपनी deterrence के लिए हमने nuclear power अपने आपको किया है, लेकिन बहराल, nuclear energy का इस्तेमाल किया जा सकता है, बिजली के उत्पादिन के लिए, जो एक renewable और clean source of energy है, तो कैसे, कैसे civil, कैसे nuclear energy को civilian purposes के लिए harness किया जा सकता है, और कैसे America, India को इस मामले में cooperation दे सकता है, तो America, India के बीच में, जो civil nuclear cooperation agreement sign किया गया था, इस में इंडिया के डास्पोरा का बहुत बड़ा रोल रहा था, तो 2016 में, इन फाक्ट, जब उरी पे हमला हुआ, पाकिस्तान के द्वार, और जब हमने surgical strikes, हमने retaliate किया, अतरोज दी यलो सी, जब हमारे special para 22 commandos ने, जैशे मुहम्मद और लश्करे ताइबा के कुछ terror camps को neutralize क किया और उड़ाया, तो वहाँ पे इंडियन डाइस्पोरा जो के अमेरिका में प्रेजन था, उन्होंने भी काफी ऐसे support और enthusiasm generate किया था, amongst the public of America, कि इंडिया ने जो काम किया, वो विल्कुल सही था, चली अगला question, इंडिया पाकिस्तान की उपर है, इंडियो पाकिस्तान की उपर है, इंडियो पाकिस्तान की बीच में काफी एक ऐसा contentious issue रहा है, पाकिस्तान कहता है कि कश्मीर हमारा है, इंडिया का stand बहुत clear है कि कश्मीर एक integral part of union of India है, then rise of religious extremism की बात करें, देखिए religious extremism दोनों देशों में है, इंडिया में भी है, पाकिस्तान में भी है, जिसके चलते है, violence और ऐसे दंगे दोनों देशों में काफी बड़े है, religious extremist groups often target करते है, members of other religion, which leads to increased hatred and violence, और nuclear factor की बात आती है, दोनों देश nuclear armed है, पाकिस्तान को जाहिर सी बात है, ये बात पसंद नहीं है, एक और यहाँ पर रुकावट आती है कि टिस्प्यूट में हमेशां third parties आ जाती है, यानि कि कभी अमेरिका की involvement दिखी जाती है, कभी चाइना की involvement दिखी जाती है, इंडिया पाकिस्तान स्वेम अपने जगडे अपने आप नहीं सुल जाता रहे हैं और एक external help की जरूर requirement रहती है हम नहीं जाते हैं किसी के पास पाकिस्तान की आदत है कि वो चाइना के पीछे या अमेरिका के पीछे छपके इंडिया पे वार करते हैं या उनको होता है कि हमको चाइना बचाएगा या हमको अमेरिका बचाएगा लेकिन अगर दोनों देश अपने मुसीबतों का अपने problems का अगर हल कर सके बादचीत करके हम तो त्यार होते हैं बादचीत करने के लिए बट आप पर आटाक करी चलो है अब कडी निंदा नहीं मूँ तोड के जवाब भी दिया जाता है तो हमने अपना जो तरीका है हमने अपना जो security doctrine है वो भी बदली है thanks to our national security advisor and honorable prime minister of course ऐसी बाते हम answers में नहीं लिख सकते हैं ताकि वहाँ पर हमने यह नहीं reflect करना कि हम मोधी भगते हैं कि आंटी मोधी भगते हैं बट आपको समझाने के लिए तो वे फॉवड डायलॉग अकसर एक बहुत भेतरीन टूल होता है diplomacy में जिसको बहुत underestimate भी किया जाता है trust deficit है डायलॉग के जरीए यह trust deficit को bridge किया जा सकता है अगर तो willingness पाकिस्तान भी शो करें और कश्मीर dispute को वैसे तो कश्मीर integral part of India है यह तो non-negotiable बात है article 370 abrogate करके जो special status था कश्मीर के पास वो भी अब special status उसके पास नहीं रहा है और उमीद करते हैं कि आने वले time में P.O.K. जो के पाकिस्तान ने इंडिया से हत्याया था 1948 में वो P.O.K. भी हम वापस लेके रहेंगे तो कश्मीर का जो मुद्दा है जो dispute पाकिस्तान ने race किया हुआ है वो इंडिया ने बहुत clear कर दिया काटेगोरिकली कि कश्मीर, लदाख, जमू ये integral part of union of India है यहाँ पे no compromise, no negotiation लेकिन फिर भी यदि पाकिस्तान को यहाँ पे गले में कुछ कट-कटाहट होती है यदि पाकिस्तान को यहाँ पे भी भी कोई तकलीफ होती है तो definitely बातचीत करके resolve किया जा सकता है अगर again मैं repeat करूँगा अगर पाकिस्तान willing हो तो दोस्तों ये 6 questions थे, लगबग आदा घंटा लगाया है इनकी broader discussion करने में मैं ये समझता हूँ और आप भी इस बात से तिफाक रखेंगे कि ये कुछ जादा मुश्किल questions नहीं थे, easy थे और again UPPCS के वेपर ने भी ये बात पर emphasize किया है कि जहां तक IR की बात है, current affairs को ignore नहीं करना, अपनी खुद की diligently newspaper reading जरूर करनी है अगर आपकी और किसी तरीके से हम मदद कर सकें, जरूर बताईएगा, toll tree number हमारा यहां पे दिया गया है UPPCS के लिए tailor made UPPCS exams के लिए, UPPCS के जो aspirants है यदि आप किसी course की तलाश में है, कि ये सारा का सारा course हमको consolidated मिले जहां पे quality भी पढ़ाई जा रही है, IR भी है, geography भी है, history भी है, environment, science and take economy, सब कुछ है तो आपकी तलाश यहीं पे खतम होती है, आपने phone उठाके यहां पे call करना है और sleepy classes के batches चो चल रहे हैं, catering to UPPCS, उसमें आपने इंडोल होना है ऐसे के batches हैं, ऐसे के batches में ही lead करना हूँ, तो ठीक लगे, तो जरूर इंडोल करिएगा, बाकी मिलते हैं बहुत जल, thank you, ta-ta, bye-bye